नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Imperial Technical इस यूट्यूब चैनल में। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे Conditional Formating का new ruel में पार्ट टू, जिसमें आज हम पढ़ने वाले हैं use a formula to determine which cells to format. ये बहुत ही एडवांस कमांड है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर, जिसके माध्यम से आप बहुत सारी यूनिक चीज़ें कर सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। लेकिन इसके पहले के वीडियो अभी तक अगर आपने नहीं देखे हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ पे मैंने लिंक दे के रखा है, वहाँ से आप वो सारे वीडियो देख सकते हैं। तो आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज हम सीखने वाले हैं Conditional Formating के अंदर new ruel में आने वाले use a formula to determine which cells to format इस कमांड के बारे में। तो चलो स्टार्ट करते हैं इसको समझना। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं मेरे पास वही टेबल है जो इसके पहले के एग्जाम्पल में मैंने आ-, आपको दिखाया था, और मैंने यहाँ पे एक नेम ऑफ स्टूडेंट्स का कॉलम इधर सेपरेट करके रखा है ताकि आपको, अ, मैं इसे समझा सकूँ, या फिर, अ, ज़रूरी नहीं कि नेम ऑफ स्टूडेंट यहाँ पे हम, अ, जो भी आपको कॉलम लेना है या सेल्स लेना है वो नाम लिख सकते हैं। सिर्फ समझने के लिए मैंने यहाँ पे नेम ऑफ स्टूडेंट लेके रखा है। तो चलो स्टार्ट करते हैं इसे समझना। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, इतना जो ये जो स-, हमारा टेबल है इसे सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद अब हम जाएँगे Conditional Formating में, new ruel. New ruel में जाने के बाद use deter, use a formula to determine which cell to format, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद अब देख सकते हैं यहाँ पे, अ, एक फार्म-, फार्मूला का वैल्यू पुटअप करने के लिए हमें एक बॉक्स मिला है, जस्ट यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप जो पहला नाम है जस्ट आप इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे डॉलर का साइन दिया हुआ है। तो हम क्या करेंगे, ये दोनों डॉलर के साइन निकाल देंगे। अब डॉलर का साइन यूज़ क्यों होता है, तो ये होता है लॉक करने के लिए। जैसे हमारा ये कॉलम है बी और, अ, जो रो है वो है थ्री, तो दोनों कॉलम और रो ये दोनों लॉक्ड है, हम दोनों का लॉक निकाल लेंगे। जस्ट डॉलर को रिमूव कर दिए। रिमूव करने के बाद अब हम क्या करेंगे, आगे क्लिक करके यहाँ पे लेंगे is equal to का साइन, और ये जो, अ, हम कंडीशन लगाने वाले हैं वो इस सेल पे लगाने वाले हैं, इसलिए इस सेल को हम कर लेंगे सिलेक्ट। सिलेक्ट करने के बाद अब हम दे देते हैं कलर। फॉर्मेट में जाएँगे, फॉर्मेट में फिल, फिल में देखिए मु-, आपको जो भी कलर ठीक लगे वो कलर दे दीजिए। जस्ट मैंने ये कलर लिया है और मैं इसे कर देता हूँ ओके। अब मैंने यहाँ पे जो कंडीशन लगाई है वो क्या है आप देख सकते हैं। अब मैं यहाँ पे जिस किसी भी नाम, स्टूडेंट का नाम सिलेक्ट करूँगा या टाइप करूँगा वो नाम ऑटोमेटिकली हाईलाइट हो जाएगा। जैसे मैं नाम टाइप कर रहा हूँ प्राची, आप देख सकते हैं जैसे मैंने प्राची टाइप किया, ये प्राची नाम जो है उस कलर से हाईलाइट हो चुका है। ज़रूरी नहीं कि यहाँ पे कैपिटल है तो आप यहाँ पे कैपिटल में लिखेंगे, आप अपने सेंटेंस केस में भी लिख सकते हैं। जैसे मैं नाम टाइप कर रहा हूँ सेजल, तो देख सकते हैं सेजल सिलेक्ट हो चुका है। मैं नाम टाइप कर रहा हूँ आर्यन, आर्यंस का कलर से हाईलाइट हो चुका है। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है, एडवांस लेवल का ये कमांड है, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने नाम टाइप किया आरुष, आरुष सिलेक्ट हो चुका है। तो इस तरीके से आप ये Conditional Formating का यूज़ कर सकते हैं। तो और इसमें थोड़ा सा आगे मैं आपको बताना चाहूँगा, तो सबसे पहले इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। ये जो रूल है ये रूल मैंने रिमूव कर दिया है। अब मैं क्या करूँगा कि मैं जिस स्टूडेंट का भी नाम टाइप करूँगा उसकी वो पूरी रो कलर्ड हो जाए, ऐसा कुछ करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम ये टेबल फिर से सिलेक्ट कर लेते हैं पूरा। सिलेक्ट करने के बाद हम जाएंगे Conditional Formating में। Conditional Formating में new ruel, new rule में देखेंगे हम ये जो हम पढ़ रहे हैं use a formula to determine which cell to format. Same यहाँ पे हम आएंगे एंड यही पहला सेल हम क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे। अब पहला सेल सिलेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, ये जो लॉक लगा हुआ है ये लॉक सिर्फ यहाँ पे कॉलम को भी है और रो को भी है, तो हम ये जो रो का लॉक है सिर्फ उसको हटाएंगे एंड कॉलम का लॉक रहने देंगे। फिर उसके बाद हम is equal to लेंगे और सेम इसी सेल पे हम क्लिक करेंगे ताकि इस सेल में जो भी हम वैल्यू लिखे वो रो कलर्ड हो जाए। अब मैं दूंगा कलर यहाँ से फॉर्मेट में जाके फॉर एक जो भी आपको कलर ठीक लगे, जैसे मैं ये ब्लू कलर ले रहा हूँ एंड इसे कर देंगे ओके। ओके करने के बाद यहाँ से भी हम कर देंगे ओके। अब देखते हैं कि जैसे मैंने यहाँ पे टाइप किया बिट्टू, तो आप देख सकते हो वो जो पूरा रो है वो सिलेक्ट सॉरी कलर हो चुका है, जो कि मैं जो मैंने कलर अप्लाई किया था। इसके बाद मैं नेक्स्ट ट्राई करता हूँ, सही में पूरे नाम के लिए हो रहा है कि नहीं, ये भी हम एक बार चेक कर लेंगे। जैसे नाम लिया पलक, तो आप देख सकते हैं पलक वाला जो आ, रो है वो कलर्ड हो गया है। नाम लेंगे अजय, अजय ये जो है वो भी सिलेक्ट हो चुका है। तो इस तरीके से हम लोग आ, किसी भी रो को कलर अप्लाई कर सकते हैं इस फार्मूला या फिर इस कमांड के माध्यम से। तो और इसमें एक थोड़ी और नई चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, उसे भी हम अपडेट कर लेते हैं। कॉलम को कलर्ड करेंगे तो उसके लिए क्या करना होगा, तो सबसे पहले मैं ये रूल्स क्लियर कर देता हूँ। क्लियर करने के बाद तो अब हम पूरे टेबल को सिलेक्ट कर लेंगे। तो टेबल में आप ध्यान दीजिएगा कि मैंने ये ऊपर वाला भी जो रो है उसे भी सिलेक्ट किया हुआ है ताकि मैं पूरे कॉलम को कलर कर सकूँ। सो मैंने ये सिलेक्ट कर दिया है। अब मैं जाऊंगा new rule new rule में जाना है यूज फार्मूला, वही जो हम सीख रहे हैं। अब यहाँ पे क्या करना है कि जब भी हम लोग यहाँ पे सिलेक्ट कर रहे थे आ, सेल को, अब हम ये सीरियल नंबर वाले सेल को सिलेक्ट करेंगे। सीरियल नंबर वाले सेल को सिलेक्ट करने के बाद अब क्या करना है, ये जो कॉलम का लॉक है वो हटा देना है ताकि हम सभी कॉलम में स्प्लिट हो जाए या सभी कॉलम में जा सके। तो जैसे मैंने ये कॉलम का जो लॉक है इसे रिमूव कर दिया है एंड अब मैं यहाँ टाइप करूँगा is equal to, is equal to type करने के बाद अब वो चीज़ कहाँ पे लेना है, हमें यहीं लेनी है, तो सिलेक्ट कर दीजिए उस सेल को। देन फॉर्मेट में जाके फिर आप यहाँ से जो भी आप कलर लेना चाहे वो कलर चूज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने ये कलर ले लिया है एंड कर दीजिए ओके एंड ओके। अब क्या होगा, अब हम जैसे मुझे फॉर एग्जांपल ये जो मैथ वाला कॉलम है इसे सिलेक्ट करना है या फिर कलर करना है, तो सिंपल यहाँ पे आप मैथ टाइप कर दीजिए, तो आप देख सकते हैं वो जो पूरा मैथ वाला कॉलम है वो कलर हो चुका है। अगर मैं यहाँ हिंदी ले रहा हूँ तो आप देख सकते हैं हिंदी वाला कॉलम सिलेक्ट हो चुका है। तो इस तरीके से आप Conditional Formating में जाकर new ruel में जाके use a formula to determine which cells to format, इस फंक्शन का या इस कमांड का यूज बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकते हैं। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। Thank you, thank you so much.